लगातार चल रही पछुआ हवा से न्यूनतम तापमान के गिरने का दौर जारी है। सोमवार की रात इस सीजन की सबसे सर्द रात रही। मौसम विभाग ने न्यूनतम तापमान 4 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया है, जो इस सीजन का अब तक का सबसे कम है। वहीं दिन में तापमान सामान्य रहा, फिर भी सामान्य तापमान से दिन में 6 डिग्री सेल्सियस कम रहा। मंगलवार को अधिकतम तापमान 16.6 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। मौसम विभाग ने अभी तीन चार दिन ऐसे ही मौसम रहने का अनुमान जताया है। आपको बता दें, मौसम विभाग के अनुसार 20 जनवरी से पछुआ हवा चलने के लगातार रात के तापमान में गिरावट दर्ज किया जा रहा है। 19 जनवरी की रात को न्यूनतम तापमान 10.7 जबकि दिन का तापमान 14 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया था। उसके बाद पछुआ हवा चलने के बाद लगातार न्यूनतम तापमान में गिरावट होती जा रही है। सोमवार को न्यूनतम तापमान 7.3 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया, जबकि अधिकतम तापमान 15.5 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। मंगलवार की भोर में न्यूनतम तापमान में करीब तीन डिग्री सेल्सियस का गिरकर चार डिग्री सेल्सियस पर पहुँच गया, जो इस सीजन का अब तक का सबसे कम है। रात से छाया घना कोहरा सुबह तक बना रहा, जिससे सड़क पर आवागमन में लोगों को दिक्कत हुई। इससे पहले 12 जनवरी को न्यूनतम तापमान गिरकर 4.7 तक पहुँचा था। हालाँकि मंगलवार को दिन का तापमान सामान्य रहा। भोर में न्यूनतम तापमान 4 डिग्री सेल्सियस था, जबकि सुबह साढ़े आठ बजे, साढ़े ग्यारह बजे दस दशमलव चार व दोपहर में ढाई बजे पंद्रह दशमलव दो डिग्री और तीन बजे सोलह दशमलव छह डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। दोपहर करीब डेढ़ बजे आसमान साफ होने पर सूरज की किरणें धरती पर पहुँची, जिससे ठंड से परेशान लोगों ने राहत महसूस किया। हालाँकि बर्फीली हवा चलने से ठंड उनको सताती रही। मौसम विभाग ने बुधवार को अधिकतम तापमान 16 व न्यूनतम तापमान 5 डिग्री सेल्सियस रहने का अनुमान लगाया है। इसके अलावा बुधवार को दिन में भी सर्दी रहने की चेतावनी दी गई है, जिसका पूरा असर देखने को मिला है। पूरे दिन कोहरा हटने का नाम नहीं ले रहा है और गलन ने भी दुश्वारियाँ बढ़ा दी हैं।